नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi फ्रेंड्स, और मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी इस वीडियो में। देखिए, chapter 3 advent of Europeans में हम पोर्तुगीज डिस्कस कर चुके हैं। यहां से हम लोग शुरू करेंगे द डच, यानी जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी इंडिया में, और उसके बाद the English East India Company जो आई थी इंडिया में, उसकी एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन। कौन कौन से सब हेड्स हैं? पहला है डच सेटलमेंट, दूसरा है एंग्लो डच राइवलरी, तीसरा है decline of the Dutch in India, चौथा Charter of Queen Elizabeth I, और फिर progress of the English company. इन सारी चीजों को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आई होप आपने इस किताब को खरीद लिया हो। राइट साइड पर आपको किताब दिख रही है, ये a brief history of modern India by Rajiv Ahir, Spectrum की सबसे फेमस किताब है। रिवाइज्ड एडिशन खरीदिए, उसको अपने सामने रखिए हार्ड कॉपी और पढ़िए मेरे साथ। देखिए, डच डच भी ईस्ट में क्यों आए थे? उनको करना था अपना कॉमर्शियल एंटरप्राइज, एंटरप्राइज सबको धंधा करना था, सबको बिजनेस करना था। पहला कौन बंदा आएगा? उसका नाम है Cornelis de Houtman. So Cornelis de Houtman ये पहले डचमैन थे जो पहुंचे सुमात्रा और बंतम आइलैंड्स। ये सुमात्रा और बंतम आइलैंड्स आपके इंडोनेशिया के आइलैंड है, ये 1596 में पहुंचे। और आगे भी आप देखोगे दोस्तों कि इंडोनेशिया साइड पे इनका जो इफेक्ट है, इनका जो कंट्रोल है, थोड़ा ज्यादा रहेगा। फिर 1602 में क्या हुआ? 1602 में स्टेट्स जनरल ऑफ नीदरलैंड। अब ये स्टेट्स जनरल ऑफ नीदरलैंड क्या है, तो आप देख सकते हैं ये एक बाई कैमरल लेजिस्लेचर है नीदरलैंड्स का, जिसमें एक सेनेट होती है और एक हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स होता है। जैसे इंडिया में है ना लोकसभा राज्यसभा, तो यहाँ का लोकसभा हो गया आपका हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, राज्यसभा हो गया सेनेट। एक जनरल एग्जाम्पल के लिए आपको दे रहा हूं। तो ये जो states general of the Netherlands है, इसने 1602 में बहुत सारी ट्रेडिंग कंपनीज को मिला दिया। वो ट्रेडिंग कंपनीज जो डायरेक्ट नीदरलैंड्स के अंदर थी, उनके कंट्रोल में थी, और उन सारी ट्रेडिंग कंपनीज को मिला के East India Company of Netherlands बनाया दोस्तों। ठीक है, अब जब ये East India Company of Netherlands बनी, इसको बहुत सारे राइट्स दिए गए। ये राइट्स क्या थे कि आप जंग कर सकते हैं और आप ट्रीटीज साइन कर सकते हैं on behalf of the Netherlands administration, territory को पजेस कर सकते हैं आप, फोर्ट्रेसेस बना सकते हैं। कहीं पे भी अगर पॉलिटिकल पावर की बात आती है दोस्तों, तो फोर्ट्रेसेस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, क्योंकि फोर्ट्रेसेस वो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं जिसके पीछे जो स्टेट मशीनरी है वो आराम से रह के राज कर सकती है। तो स्टेट्स जनरल ऑफ नीदरलैंड यानी वहां की पार्लियामेंट ने कई सारी कंपनीज को मिलाया जो कि बहुत पोटेंट थी, पावरफुल थी, इंटरनेशनल ट्रेड में इन्वॉल्व थी, और उनको मिला के ये एक कंपनी बनाई जिसका नाम था East India Company of Netherland. और ये East India Company of Netherland आके इंडिया में और साउथ एशिया की दूसरी कंट्रीज खासकर इंडोनेशिया जगह पे जाके तरखाट मचाएगा। आगे देखते हैं, फिर ये देखा जाए कि ये डच सेटलमेंट्स इंडिया में कहां बने, तो देखिए डच का पहला सेटलमेंट बना मसूलीपट्टनम नाम की जगह पे। ये देखिए मसूलीपट्टनम है आपका आंध्र प्रदेश में, तो 1605 में पहली फैक्ट्री बनी आपकी मसूलीपट्टनम में डच सेटलमेंट्स की। उसके बाद देखिए दोस्तों दुनिया इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में इनके ट्रेडिंग सेंटर्स आपके स्टैब्लिश होने शुरू होंगे। धीरे धीरे ये फाइट में आएंगे किसके साथ, पोर्तुगीज के साथ, क्योंकि पोर्तुगीज सबसे पहले इंडिया में पहुंच चुके थे। इन्होंने क्या किया, जब ये डच यहां पे आए बहुत जगहों पे इन्होंने अपनी फैक्ट्रीज को स्टैब्लिश किया। इन्होंने अपनी फैक्ट्रीज को कोरोमंडल कोस्ट पे स्टैब्लिश किया, गुजरात में, उत्तर प्रदेश, बंगाल, बिहार। 1609 में इन्होंने फैक्ट्री खोली पुलिकट, जो कि आपका मद्रास के नॉर्थ में है। पुलिकट लेक आप जानते हैं कौन से दो स्टेट्स की बाउंड्री पे है, बताइए नीचे कमेंट्स में। फिर आगे देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट जो प्रिंसिपल फैक्ट्रीज थी इंडिया में जो कि इन डच ने बनाई, तो वो आपकी निकल के आती है सूरत 1616 में, बिमलीपट्टम 1641 में, कराईकल 1645 में, चिनसुरा 1653, बड़ा नगर, फिर कासिम बाजार मुर्शिदाबाद के पास है बंगाल में, बालासोर, पटना, नागपट्टनम सोलह में, कोचीन सोलह में। ओके, जबरदस्त तरीके से ट्रेड में ये लोग इन्वॉल्व थे। क्या करते थे, इनका मर्चेंडाइज कुछ इस तरीके से था कि इंडिया से ये चीजों को लेते थे, ठीक है, और इंडिया से चीजों को लेके जाते थे फार ईस्ट के आइलैंड्स में, यानी कि इंडोनेशिया के आइलैंड्स में, मलेशिया के आसपास के जो आइलैंड्स हैं वहां पे लेके जाएंगे, फिलीपींस में लेके जाएंगे, वहां पे जाके उन चीजों को बेचेंगे। तो इंडिया की चीजें इन जगहों पे बहुत डिमांड में थी और ये ट्रेड करके ये काफी पैसा भी कमाया करते थे। उसके बाद बात की जाए इन्होंने और किस किस ट्रेड में इन्वॉल्व हुए, तो भाई यमुना वैली में इंडिगो, नील की खेती होती थी तो उसका ट्रेड किया, टेक्सटाइल सिल्क का ट्रेड किया इन्होंने, सॉल्ट पेट्रे, ओपियम, राइस, हर चीज के ट्रेड में ये लोग इन्वॉल्व हुए। अब देखिए जब भी आप ट्रेड में इन्वॉल्व होगे तो ऑब्वियस सी बात है जो आपके कंपटीशन में लोग हैं उनके साथ आपकी लड़ाई होगी, तो पोर्तुगीज के साथ भी इनकी लड़ाई हुई और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ भी दोस्तों इनकी लड़ाई हुई। देखिए इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी इस समय पे उसका उदय हो रहा था। और फिर यहां पे निकलेगी क्या, यहां पे निकल के आएगी एंग्लो डच राइवलरी, यानी कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में राइवलरी। आपको पता है इंग्लिश भी ईस्टर्न ट्रेड में घुसे थे। पहले तो क्या था कि सिर्फ पोर्तुगीज को रास्ता पता था समुद्र के रास्ते आने का, फिर ये रास्ता धीरे धीरे लीक हो गया, बाकी ईस्ट इंडिया कंपनी को भी पता चल गया, तो डच भी आ गए, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी आ गई। अब जब इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी घुसेगी उस समय पे डच थोड़ा बहुत स्टैब्लिश थे। जब डच स्टैब्लिश थे तो ऑब्वियसली बात दोनों में बवाल शुरू हुआ, कॉमर्शियल राइवलरी हुई पहले, फिर सीधे सीधे भाई खून खराबे पे भी ये लोग आ गए। और खून खराबे में एक जगह है इंडोनेशिया में अम्बोयना नाम की, अम्बोइना नाम की जगह पे हुआ ये दोस्तों कि डच ने 10 इंग्लिशमैन को मार दिया। 1623 में ये लड़ाई हुई थी, 1623 में मैसेकर हो गया था, 10 इंग्लिशमैन को मार दिया। ये जो अम्बोइना नाम की जगह थी ये पहले पोर्तुगीज के कंट्रोल में थी, लेकिन पोर्तुगीज से इस जगह को डच ने छीन लिया था 1605 में। तो पहला अम्बोइना आया पोर्तुगीज के कंट्रोल में, उसके बाद पोर्तुगीज को हटा के डच ने इस पे कंट्रोल किया। इंग्लिश भी यहां पे आना चाह रहे थे, लेकिन उनको एक तरीके से मैसेकर हो गया। यहां से आपकी डच ईस्ट इंडिया कंपनी की और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो लड़ाई है वो बढ़ेगी। बहुत बार इनके बीच में ब्लडी वॉरफेयर होगा। फाइनली आप देखेंगे कि सोलह सौ सड़सठ में, 1667 में एक तरीके का कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा आपका ब्रिटिश और डच के बीच में। और ब्रिटिशर्स क्या बोलेंगे? ब्रिटिशर्स बोलेंगे कि भाई ठीक है, ये जो इंडोनेशिया के आसपास का जो इलाका है और ये जो इंडोनेशिया का आइलैंड है, इसको हम छोड़ दे रहे हैं, हम जा रहे हैं इंडिया में, तो इंडोनेशिया में आप राज करो। होता है ना कि जब दो ईस्ट इंडिया कंपनी में ज्यादा लड़ाई हो गई तो अब ज्यादा लड़ाई होने में दोनों का नुकसान हो रहा है, तो दोनों ने कॉम्प्रोमाइज किया। डच ने बोला कि भाई इंडोनेशिया हमारे पास, ब्रिटिशर्स ने बोला कि ठीक है इंडिया हमारे पास। लेकिन अभी भी क्या था दोस्तों कि इंडिया से कुछ चीजों को ये लोग एक्सपोर्ट करते थे। तो आप देखोगे कि इंडिया से ब्लैक पेपर, इंडिया से स्पाइसेस को एक्सपोर्ट करके लेके जाते थे और इंडोनेशिया में और दुनिया भर में दूसरी जगहों पे बेचते थे। फिर और भी चीजों में कुछ ये लोग ट्रेड करते थे, जैसे silk, cotton, indigo, rice, opium, ये सब इंडिया में बहुत अच्छी क्वालिटी का अवेलेबल था, तो इसके एक्सपोर्ट में भी ये लोग शामिल थे। तो सोलह सौ सड़सठ में वैसे तो टेरिटरीज डिफाइन हो गई, बट कुछ लिमिटेड जो ट्रेड था डच का वो इंडिया में चलता रहा। आगे हम लोग देखेंगे decline of the Dutch in India. ये जो डच थे मलय आर्किपेलागो के ट्रेड में ये इन्वॉल्व हो गए थे। अब यहां पे आपको दिख रहा है मलय आर्किपेलागो, जितना भी आपको दोस्तों यहां पे ये ग्रीन कलर का दिख रहा है ना, तो ये सारे आइलैंड्स आपके इंडोनेशिया के हैं। फिर इधर आप देखेंगे ये आपका मलेशिया है, ये ब्रूनई दारुसलाम है, बोर्नियो आइलैंड है पूरा का पूरा। ऊपर आपको ये फिलीपींस का आर्किपेलागो नजर आ रहा है। तो ये पूरा आपका मलय आर्किपेलागो आप कह सकते हो पूरा। ये जो व्हाइट वाला पोर्शन छोड़ दीजिए, बाकी जितना आपको ग्रीन में दिख रहा है मलय आर्किपेलागो है। इस मलय आर्किपेलागो में डच काफी हद तक इन्वॉल्व थे। सोलह सौ सड़सठ में भले ही इनके बीच में कॉम्प्रोमाइज सा हो गया था, लेकिन वॉर आगे भी हुआ। तो एक थर्ड एंग्लो डच वॉर हुआ सोलह सौ बहत्तर से लेके सोलह सौ चौहत्तर के टाइम पीरियड में। अभी भी देखिए लड़ाई चल रही थी दोस्तों, तो सोलह सौ बहत्तर से चौहत्तर के टाइम पीरियड में लड़ाई हुई थर्ड एंग्लो डच वॉर। हुआ क्या कि बॉम्बे में इन ब्रिटिशर्स ने अपना एक बेस बनाया था और सूरत में भी इनका बेस था। धीरे धीरे आप देखोगे कि सूरत की इंपॉर्टेंस कम इसलिए हुई और बॉम्बे की इंपॉर्टेंस ज्यादा इसलिए हुई क्योंकि सूरत से पूरा ट्रेड बॉम्बे शिफ्ट कर दिया ब्रिटिशर्स ने। अब इस सूरत और बॉम्बे के बीच में कम्युनिकेशंस थे। अब उस समय पे भाई टेलीफोन लाइंस, टेलीग्राफ लाइंस तो थी नहीं, तो कम्युनिकेशन लोग आ जाके करते थे।
तो भाई कुछ शिप्स थे, ठीक है, वो शिप्स क्या थे कि समुंदर के रास्ते बे ऑफ बंगाल को क्रॉस करके इंग्लैंड जा रहे थे। तो बे ऑफ बंगाल में डच फोर्सेस ने उन शिप्स को रोक, रोक दिया। ओके, जब उन्होंने उस शिप्स को रोक दिया दोस्तों, तो भाई ब्रिटिशर्स नाराज हो गए। ब्रिटिशर्स को गुस्सा आई कि भाई पहले हमारे बीच में ऑलरेडी एक एग्रीमेंट हो रखा है, हमारे शिप्स वापस घर जा रहे हैं, आप उनको क्यों रोक रहे हो? तो बोला कि भैया बैटल होगा। बैटल हुआ तो हुआ बैटल ऑफ हुगली। ओके, और बैटल ऑफ हुगली जो कि हुआ आपका नवंबर 1759 में, वहां पे आप देखोगे कि दोस्तों ये जो डच हैं वो अंग्रेजों से हार जाएंगे। और जब यहां पे डच अंग्रेजों से हारेंगे तो ये जो डच इंडिया में घुसने की कोशिश कर रहे थे ना, उनकी जो इंडिया में घुसने की आस थी वो इस नवंबर 1759 में काफी कम होती नजर आई, क्योंकि वो बैटल ऑफ हुगली हार गए। अब मैंने आपको यहां पे बहुत लंबे टाइम पीरियड्स बताए हैं दोस्तों। लंबे टाइम पीरियड्स कैसे बताए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि अम्बोयना की ट्रेजेडी हुई 1623 में। 1623 के बाद लड़ाई चलती रही। फिर 1667 में एक कॉम्प्रोमाइज हो गया। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि थर्ड एंग्लो डच वॉर हुआ 1672 से 1674। उसके बाद आप देखेंगे कि नवंबर 1759 में बैटल ऑफ हुगली हुआ। तो आप देख सकते हैं कि डच और इंग्लिश बहुत लंबे समय के लिए इस ट्रेड में एक दूसरे के साथ कंपटीशन कर रहे थे। छोटा मोटा समय नहीं था, बहुत लंबे समय के लिए वो कंपटीशन में थे। तो बहुत बार डचों ने भी जीते, बहुत बार अंग्रेज भी जीत रहे। एंड में इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आप देखोगे कि अंग्रेज डोमिनेट करेंगे और वो डच को हटा देंगे। अच्छा, डच के साथ एक प्रॉब्लम थी, जो डच की मोडस ऑपरेंडी थी ना, डच यहां पे अंग्रेजों को हरा सकते थे। डचों का प्रॉब्लम क्या थी कि they were not interested in empire building. भले ही इनकी जो ईस्ट इंडिया कंपनी बनी थी उसमें इनको पूरी आजादी दी गई थी कि आप ट्रीटी कर सकते हैं, टेरिटरी को अक्वायर कर सकते हैं, लेकिन डच अंपायर बिल्डिंग में कंसर्न नहीं थे। उनका काम क्या था कि बस ट्रेड चलता रहे। अब भाई जो इंग्लिश थे वो बहुत हद तक एक्टिव थे आपके इंडिया में, उनको पसंद नहीं आ रहा था कि डच यहाँ पे आके ट्रेड में इंटरफेरेंस कर रहे हैं। प्लस ये डच भी मारा काटी करते थे, जब भी इनको मौका मिला इन्होंने अंग्रेजों को मारा, तो अंग्रेजों को गुस्सा आई दोस्तों। लेकिन आप देखोगे डचों का जो मेन इंटरेस्ट है वो है spice islands of Indonesia. Spice island of Indonesia पे बहुत लंबे समय के लिए डच का राज रहा है, काफी पैसे कमाए हैं डचों ने वहां से। लेकिन इंडिया के ट्रेड को लेकर डच और इंग्लैंड में बहुत लड़ाई हुई है, इंडिया के ट्रेड के लेके भी और साउथ ईस्ट के ट्रेड को लेके भी। और एंड में आप देखोगे कि ये जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी है वो डोमिनेंट बन के उभरेगी और डचों को उठाड़ के बाहर फेंक देगी। ठीक है, एक चीज यहां पे देखिए। अब हम बात करते हैं इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की। देखिए अभी एक बेसिक आइडिया ही ले रहे हैं दोस्तों हम लोग यहाँ पे, सिर्फ एक बेसिक आइडिया।
और बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड भाषा में किताब में लिखा हुआ है। मैं तो आपके साथ इसलिए डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि अभी देखिए इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी आपको बताया उसमें कुछ भी बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी है नहीं, सीधे सीधे पढ़ के भी आप जान सकते हो। जितना बिटवीन द लाइंस हो सकेगा उतना मैं समझाऊंगा। आगे जाके ऐसी बहुत सी टिपिकल चीजें आएंगी जो आपको समझ में नहीं आएंगी। तो चूंकि हमको एक सीन में आपके सामने मतलब एक क्रोनोलॉजी में चीजों को खत्म करना है तो सारी चीजें मेरे को लेनी। जैसे कि होता नहीं कि आप लोग हजारों लाखों रुपए की कोचिंग देते हैं दिल्ली में, वहां पढ़ते हैं, ठीक है, वहां पढ़ने के बाद आपको लगता है कि हाँ पढ़ गया पढ़ गया। अब अगर आप लाख रुपए की कोचिंग दिल्ली में जाके देके पढ़ रहे हैं तो वहां पे भी आपको यही पढ़ाया जा रहा है जो कि आप किताब पढ़ के देख सकते हो। तो ऑब्वियसली बात है शायद आपको जरूरत लगती है पढ़ने की, तो मैं आपको पूरी किताब पढ़ा रहा हूं। अगला देखते हैं भाई, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे घुसी, तो देखते हैं भाई। इंग्लैंड में 1600 के लगभग जो माहौल था ना, बड़ा खुशनुमा था, बड़ा एम्बिशियस माहौल था। कोई फ्रांसिस ड्रेक करके थे, उन्होंने वॉयज ली थी, एक बहुत बड़े समुद्र के हिस्सा में घूम के आए तो 1580 में। फिर स्पेनिश अर्माडा को अंग्रेजों ने हराया था 1588 में। अब ये यूरोपियन पावर्स आपस में कोई बहुत कहते हैं ना कि सैक्रोसैंक्ट तो थी नहीं, कोई बहुत दूध की तुली तो थी नहीं, आपस में वो लड़ती थी ट्रेड को लेके। तो कुछ जीत की वजह से इंग्लैंड में खुशनुमा माहौल था। उनकी कैपिटल में सब बोल रहे थे कि यार इस ईस्टर्न ट्रेड में बड़ा फायदा है, क्योंकि उस समय तक वास्को डिगामा और पुर्तगाल के जो बाकी सेलर्स थे वो काफी हद तक इंडिया पहुंच चुके थे, आपके साउथ एशिया में, इंडोनेशिया के बहुत से आइलैंड से पहुंच चुके थे। तो भाई इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी वालों को लगा कि भाई हमें भी कुछ करना चाहिए, ये क्या चल रहा है। तो उन्होंने बोला भाई हम भी जाएंगे। जाने के लिए एक प्रॉपर कंपनी बनानी पड़ेगी। कंपनी बनाने के लिए क्या करना पड़ा कि 1599 में, 1599 में कुछ इंग्लिश ट्रेडर्स मिले, काफी बड़े इंग्लिश ट्रेडर्स थे। ये अपने आप को कहते थे मर्चेंट एडवेंचर्स, ठीक है। इन मर्चेंट एडवेंचर्स ने एक कंपनी बनाई, ओके। 31 दिसंबर 1600 को क्वीन एलिजाबेथ वन ने एक चार्टर इशू किया, जिससे इस कंपनी को एक मोनोपोली मिली है। कंपनी का नाम क्या था? Governor and the company of the merchants of London trading into the East Indies. तो इन मर्चेंट एडवेंचर्स वाले मर्चेंटों ने मिलकर कंपनी बनाने की बात की, कंपनी बनी। जब कंपनी का पता चला क्वीन एलिजाबेथ को चला, क्वीन एलिजाबेथ को बताया गया कि भाई हमने ये कंपनी बनाई है, हम ईस्ट में जाना चाहते हैं। तो क्वीन एलिजाबेथ वन ने 31 दिसंबर 1600 को 15 साल की लीज दे दी। इस कंपनी को नाम रखा गया governor of the company of merchants of London trading in the East Indies. इसे कहा गया भैया 15 साल की लीज है, आप जाइए एक्सप्लोरेशन करिए और इंग्लैंड से कोई और कंपनी आपके काम में इंटरफेयर नहीं करेगी, आपके पास मोनोपोली है 15 साल की। लेकिन 1609 में आप देखोगे कि इस मोनोपोली को एक अनलिमिटेड टाइम के लिए आगे एक्सटेंड कर दिया जाएगा।
तो भाई ऑब्वियसली बात है, ये इंग्लिश भी एक्टिव हो गए। इन इंग्लिश को पता था कि डच कंपनी ऑलरेडी फायदा कमा रही है, पोर्तुगीज कंपनी ऑलरेडी फायदा कमा रही है, स्पाइसेस की बहुत डिमांड है यूरोपियन मार्केट में, टेक्सटाइल्स की डिमांड है, तो जो इंडिया का सामान है बहुत हद तक डिमांडेड है हमारी कंट्री में, यूरोपियन कंट्रीज में, दुनिया की दूसरी कंट्रीज में। देखा जाए तो इंडिया से जो आगे के साउथ ईस्ट एशियन के बीच का जो ट्रेड है वो भी बड़ा ल्यूक्रेटिव है, तो डच उसमें बहुत ज्यादा इन्वॉल्व थे। इंग्लिश ने बोला हम भी घुसेंगे, भैया घुसने को आगे बढ़े, आगे बढ़ेंगे तो इनके सामने आएंगी बड़ी सारी प्रॉब्लम्स। क्या क्या प्रॉब्लम्स आएगी सबसे पहले देखते हैं। पहली बार इंग्लिश राज के रिप्रेजेंटेटिव की तरह और ईस्ट इंडिया कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव की तरह एक कैप्टन थे जिनका नाम था कैप्टन हॉकिंस। इनके बारे में मैंने पहले बात कर चुकी है आपसे। ये कैप्टन हॉकिंस पहुंचे जहांगीर के कोर्ट में अप्रैल सोलह सौ नौ में। पहले सी कहानी बताई दोस्तों, इनको बहुत रोकने की कोशिश की पोर्तुगीज ने, नहीं रोक पाए, जैसे तैसे ये पहुंच गए। लेकिन इनका एक एम था, एम ये था कि हमको सूरत में एक फैक्ट्री लगानी है, बट पोर्तुगीज बिल्कुल अपोज में थे। और भाई कोर्ट में बहुत इंट्रीग चल रही थी, पोर्तुगीज का भी बहुत इन्वॉल्वमेंट था, जहांगीर भी इधर उधर कर रहे थे बिन पैंदे के लोटे की तरह। तो एंड में ये फ्रस्ट्रेट हो गए कि करें तो करें क्या। ये जो मुगल एम्परर्स थे, कुछ हद तक देखा जाए दोस्तों तो शुरुआती मुगल एम्परर्स और बाद में जो अलग अलग जगहों के सुल्तान आएंगे ना, वो इन कंपनीज की रियल पावर को समझ नहीं पाए। ये कंपनीज कितनी ज्यादा एक्सप्लॉइटेटिव है, ये कंपनीज कितनी एग्रेसिव है, इस चीज का वो अंदाजा लगा नहीं पाए। जब तक उनको अंदाजा लगा तब तक बहुत देर हो चुकी थी। ठीक है, फिर आगे देखते हैं तो क्या हुआ कि भाई विलियम हॉकिंस 1609 में जहांगीर के कोर्ट में आए, 1611 में वो वापस लौट गए। उनका एक एम था सूरत में फैक्ट्री बनाए, पहले उनको परमिशन मिली, फिर परमिशन वापस ले ली गई पोर्तुगीज के अपोजिशन की वजह से, कोई बात नहीं। 1611 में क्या हुआ, इंग्लिश ने मसूलीपट्टनम नाम के एक कोस्ट पे ट्रेड करना शुरू कर दिया। अब देखिए ट्रेड कर रही थी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी दोस्तों, हाँ बस उनको अपनी फैक्ट्री स्टैब्लिश करने की परमिशन नहीं मिल पाई थी। तो सूरत में फैक्ट्री स्टैब्लिश करना चाहते थे, वो परमिशन नहीं मिली, बट ट्रेडिंग चालू थी। तो ट्रेडिंग कहां कर रहे थे, तो भाई मसूलीपट्टनम नाम का एक कोस्ट है साउथ ईस्टर्न एज पे, वहां पे ये इंग्लिश कंपनीज आपकी ट्रेड कर रही थी। ठीक है, धीरे धीरे देखेंगे कि 1616 में दोस्तों मसूलीपट्टनम में आगे जाके इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्टैब्लिश की। हालांकि उस समय तक बहुत जगहों पे फैक्ट्री स्टैब्लिश हो गई थी, सूरत में फैक्ट्री स्टैब्लिश करने की परमिशन नहीं मिल पाई थी पोर्तुगीज अपोजिशन की वजह से। ओके, 1612 में क्या हुआ कि एक इंग्लिश कैप्टन है कैप्टन थॉमस। ये कैप्टन थॉमस भाई इंग्लैंड की तरफ से थे। इन कैप्टन थॉमस ने क्या किया कि सूरत के पास के समुंदर में पोर्तुगीज को हरा दिया।
जब इन्होंने पोर्तुगीज को हराया कैप्टन थॉमस ने, जहांगीर बड़ा खुश हुआ। जहांगीर को लगा कि यार ये तो गजब है यार, इसने तो पोर्तुगीज को हरा दिया, पोर्तुगीज तो बड़े पावरफुल हैं समुंदर में, ये सब बात हुई। तो फिर उस समय पे जहांगीर ने 1613 में सूरत में फैक्ट्री को सेटअप करने की परमिशन दे दी। ठीक है, तो शुरू में 1611 में परमिशन नहीं मिल पाई थी, लेकिन जब कैप्टन थॉमस ने पोर्तुगीज को हरा दिया सूरत के पास, तो 1613 में जहांगीर ने भी खुश होके भाई फैक्ट्री को सेटअप करने की परमिशन दे दी। अच्छा, एक बात और है, पोर्तुगीज भी बहुत क्रूएल थे, कुछ ना कुछ वो ऐसा करते ही रहते थे कि मुगल बादशाह कभी-कभी उनसे नाराज हो जाते थे। ये पोर्तुगीज कंपनी जो जितनी भी ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, जब थोड़ी सी भी स्ट्रांग होती थी ना, ये बहुत क्रूअल तरीके से काम करती थी। ये Portuguese, Dutch, English East India Company, French company, ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे थे। बहुत क्रूएल्टी थी इनको, मारना, काटना, पीटना कुछ भी नहीं था, अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकते थे ये। तो जैसे इनको लगता था कि ये बहुत ताकतवर हो रहे हैं, तो ये मुगल एम्परर का फरमान मानने से मना कर देते थे। फिर मुगल एम्परर का दिमाग घूमता था, आर्मी निकल के जब मारती थी इनको पकड़ पकड़ के, तब ये लाइन पे आ जाते थे। तो पोर्तुगीज की थोड़ी सी मचमच हो रही थी जहांगीर से, तो इस कैप्टन थॉमस ने पोर्तुगीज को हरा दिया, तो जहांगीर बड़े खुश हो गए। तो जहांगीर ने सोचा ये आया मेरा दोस्त, 1613 में इंग्लैंड को दे दिया कि भाई फैक्ट्री सेटअप कर लो सूरत में, फैक्ट्री सेटअप हो गई। फिर 1615 में क्या हुआ दोस्तों, सर थॉमस रो आए हैं इंडिया में। ये जो सर थॉमस रो थे, ये रिप्रेजेंटेटिव थे आपके जेम्स वन के, जेम्स वन थे आपके राजा इंग्लैंड के, ये जहांगीर के कोर्ट में आए। और सर थॉमस रो 1615 से लेके 1619 तक मुगल कोर्ट में रहेंगे। ठीक है, तो मुगल एम्परर के, मुगल बादशाह के दरबार में रहेंगे। लेकिन बहुत हद तक ये कॉमर्शियल ट्रीटी को कंक्लूड करना चाहते थे, बट उस कॉमर्शियल ट्रीटी में मुगल एम्परर के साथ कुछ बात बन नहीं पाई, तो एक फुल फ्लेज्ड कॉमर्शियल ट्रीटी तो नहीं हो पाई, लेकिन उस समय बहुत सारे इनको प्रिविलेजेस मिल गए। जैसे कि मुगल एम्परर ने इनसे बोला कि आप आगरा में, ब्रोच में और अहमदाबाद में अपनी फैक्ट्रीज को सेटअप कर सकते हैं। तो जो फैक्ट्रीज थी आपकी इन कंपनीज की, खासकर इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की, तेजी से सेटअप होनी शुरू हुई। अब आप देखोगे दोस्तों, जब इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी आपकी इंडिया में आएगी तो आप ये समझ पा रहे होंगे कि ये मुगल कोर्ट में बहुत से लोग आके रहे यहाँ पे। ठीक है, तो सबसे पहले देखा जाए तो मुगल कोर्ट में कैप्टन हॉकिंस आए, बाद में आप देखेंगे थॉमस रो आए। ये लोग बहुत दिन तक रहे मुगल कोर्ट में, और मुगल कोर्ट में रह के बहुत दिन तक इन्होंने फेवरेबल ट्रेडिंग कंडीशंस को पाने की कोशिश की, लेकिन फेवरेबल कंडीशंस ये नहीं पा पाए दोस्तों। उसका रीजन ये था कि उस समय पे इंडिया में ऑलरेडी दो कंपनीज स्टैब्लिश थी। एक कंपनी थी आपकी पोर्तुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी और एक थी आपकी डच ईस्ट इंडिया कंपनी। तो शुरू में इंग्लैंड के ऑफिशियल्स को बहुत पॉलिटिक्स करनी पड़ी इन डच ऑफिशियल्स के साथ और पोर्तुगीज के साथ, क्योंकि ये तीनों आपस में कट्टर दुश्मन की तरह थे, तीनों को ट्रेड से पैसा कमाना था, तीनों आपस में लड़ रहे थे।
तो पोर्तुगीज डच से लड़ेंगे, डच भी इंग्लैंड से लड़ेगा, इंग्लिश भी पोर्तुगीज से लड़ेगा, इन तीनों में आपस में लड़ाई हुई है। ओके, तो शुरू शुरू में जब इंग्लैंड यहाँ पे घुसेगा तो उसने कोशिश की कि मुगल एम्पायर को पटा के अपना काम निकाल लेते हैं, बट पहले ये पोर्तुगीज डच वाले बैठे थे तो ये पटने नहीं देंगे मुगल एम्पायर को, तो करे तो करें क्या। तो शुरुआत में तो इंग्लैंड ने डच ईस्ट इंडिया कंपनी और पोर्तुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी से ही लड़ता रहा। धीरे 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 करके इस इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी ताकत को इंडिया के अंदर बढ़ाना शुरू किया। धीरे धीरे वो चीजों को अपने फेवर में लेके आए। तो बाद में जब वो स्ट्रांग होने लगोगे तो आप देखोगे कि सोलह में पोर्तुगीज प्रिंसेस थी कैथरीन। तो ये कैथरीन जो प्रिंसेस थी आपकी पोर्तुगीज की, इनकी शादी होती है, ठीक है। किसके साथ होगी इनकी शादी? इनकी शादी होगी किंग चार्ल्स टू के साथ। ये किंग चार्ल्स टू आपके ब्रिटेन के राजा हैं और इसमें दहेज दिया जाएगा। तो आपको लगता है इंडिया में दहेज दिया जाता है? नहीं भैया, ये यूरोपियन पावर जो सो कॉल्ड एडवांस पावर थी उस जमाने की, वो भी दहेज देती थी। तो भाई अब प्रिंसेस आई है पुर्तगाल की, पोर्तुगीज के पास उस समय बॉम्बे था, तो बॉम्बे एज अ गिफ्ट दे दिया गया इंग्लैंड को। और इंग्लैंड के राजा ने इस बॉम्बे को लीज पे दे दिया किसको? ईस्ट इंडिया कंपनी को। ये शादी हुई थी रॉयल दोस्तों, तो ये पोर्तुगल के जो रूलिंग क्लास था और इंग्लैंड के रूलिंग क्लास के बीच में हुई थी सोलह में, लेकिन दहेज में दिया गया बॉम्बे का आइलैंड। और ये बॉम्बे का आइलैंड जो कि दहेज में दिया ब्रिटिश के राजा को, किसने? पोर्तुगीज को। ब्रिटिश के राजा ने इसको इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया साल के लिए केवल 10 पाउंड की पेमेंट पे। यानी कि ब्रिटिश के राजा ने क्या बोला कि भाई इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी से बोला साल में 10 पाउंड भेजते रहना, तुम्हें जो करना हो करो इस बॉम्बे में, तो आई मर्जी। ओके, तो ये हो गया। जब बॉम्बे मिल गया आपका इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, तो फिर बॉम्बे को बना दिया गया capital of the western presidency. आप देखोगे जब ब्रिटिशर्स ने अपना शिकंजा कसा इंडिया में, तो उन्होंने रीजनल बेसिस बनाए। तो ईस्टर्न हेड में उनकी प्रेसिडेंसी का जो सेंटर था वो था बंगाल, तो ईस्टर्न प्रेसिडेंसी उनकी थी बंगाल। वेस्टर्न प्रेसिडेंसी में पहले जो उनकी कैपिटल थी वो थी सूरत। जब उनके पास बॉम्बे आ गया तो बॉम्बे उनकी कैपिटल बन गई। ओके, लेकिन ध्यान दीजिएगा सोलह में शादी हुई थी, लेकिन बॉम्बे वेस्टर्न प्रेसिडेंसी का सेंटर बना सोलह में। इस बात को ध्यान रखिएगा, ये मत समझिएगा कि तुरंत शादी हुई और तुरंत इसको 10 पाउंड के एनुअल पेमेंट पे दिया गया इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, तुरंत ईस्ट इंडिया कंपनी ने इसको कैपिटल बना दिया। नहीं, ये सब कुछ ग्रेजुअली हुआ है दोस्तों। तो सूरत में कंडीशंस बेकार होने लगी, लगा कि बॉम्बे में फेवरेबल कंडीशंस है, तो बॉम्बे में उन्होंने सूरत से बॉम्बे अपना कैपिटल शिफ्ट कर दिया। तो फिर देखेंगे 1687 में वेस्टर्न प्रेसिडेंसी की कैपिटल बन जाएगी बॉम्बे, हेडक्वार्टर्स हो जाएगा बॉम्बे। अब कुछ समय के लिए आप देखोगे इंग्लिश और पोर्तुगीज के बीच में थोड़ा बहुत पीस आ जाएगा, ज्यादा लंबा पीस नहीं होगा, 10 20 25 साल का ही पीस होगा ये।
धीरे धीरे ये जो पोर्तुगीज हैं, ये जो डच है, ये जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये अपने स्फीयर्स ऑफ इन्फ्लुएंस को फिक्स करने की कोशिश करेंगे। ये बोलेंगे भाई ये इलाका मेरा, ये इलाका मेरा, ये इलाका मेरा। धीरे धीरे आपस में पीस करेंगे, क्योंकि काफी लड़ चुके थे आपस में। तो उन्होंने बोला भाई सबको ट्रेड करना है तो अपने अपने इलाके बांट लेते हैं और आराम से ट्रेड करते हैं, क्यों बेकार में बवाल करें। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को काफी समय लग गया पोर्तुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ और डच ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ अपना सेटलमेंट करने में। फाइनली जब वो इस सेटलमेंट को पूरा कर पाए तब उनका ध्यान दूसरी तरफ गया। तब उनका ध्यान इस चीज की तरफ गया कि कैसे अब पैसा खींचा जाए। और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो पोजीशन थी, फाइनेंशियल पोजीशन थी, ये एक और चीज से सुधरी। एक गोल्डन फरमान इशू किया गया, और ये फर्रुखसियर के फरमान की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ध्यान दीजिएगा। ये गोल्डन फरमान इशू किया गया कब? 1632 में। किसने इशू किया? एक रीजनल पावर ने, जो कि थे सुल्तान ऑफ गोलकोंडा। सुल्तान ऑफ गोलकोंडा ने 1632 में गोल्डन फरमान इशू किया गया। तो सुल्तान ऑफ गोलकोंडा को कुछ पैसा दिया जाएगा और सुल्तान ऑफ गोलकोंडा के अंदर जितने भी पोर्ट्स थे उन पोर्ट्स पे English East India Company freely trade करती है, किसी भी तरीके की कोई रोक टोक नहीं होगी। ओके, उसी समय पे देखेंगे थोड़े सालों बाद 1639 में क्या होगा। 1639 में एक ब्रिटिश मर्चेंट है जिनका नाम था फ्रांसिस डे। ये फ्रांसिस डे क्या करेंगे? फ्रांसिस डे को चंद्रगिरी नाम की एक जगह थी, चंद्रगिरी के रूलर से एक परमिशन मिली कि भाई आप एक फोर्टिफाइड फैक्ट्री बना सकते हैं मद्रास में। तो इस फ्रांसिस डे जो कि एक ब्रिटिश मर्चेंट थे, उसको चंद्रगिरी के रूलर से मद्रास में एक फैक्ट्री बनाने की परमिशन मिली। फैक्ट्री बनाई गई और ये फैक्ट्री बाद में भैया जबरदस्त नाम से फेमस होगी। इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा दोस्तों फोर्ट सेंट जॉर्ज। ये फोर्ट सेंट जॉर्ज आगे बहुत आने वाला है मॉडर्न हिस्ट्री में, ठीक है दोस्तों। और पहले आप देखोगे कि ब्रिटिश के ट्रेड का हेडक्वार्टर्स हुआ करता था मसूलीपट्टनम, जो कि था आपका आंध्रा में। और धीरे धीरे ये हेडक्वार्टर्स ईस्टर्न एज पे मसूलीपट्टनम से खिसक के हो जाएगा आपका मद्रास। ओके, तो ये हेडक्वार्टर्स अब फोर्ट सेंट जॉर्ज चला जाएगा। ओके, धीरे धीरे जो इंग्लिश है वो अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटीज को फैलाते जाएंगे, फैलाते जाएंगे, ईस्ट में बहुत जगह फैलाते जाएंगे। तो महानदी डेल्टा में पहुंचेगा, उड़ीसा में पहुंचेगा, बंगाल में तो इनका फुट होल्ड बैठ ही चुका था दोस्तों। यहां पे मैं इस वीडियो खत्म कर रहा हूं। मैं कोशिश कर रहा हूं कि अपनी वीडियोस को आधे घंटे से कम का रखूं, एक कहानी के फॉर्म में चीजें आपको सही से समझाऊं। अगर आपने किताब को पढ़ा है, मेरी वीडियोस को सुन रहे हैं, तो आपको किताब पूरी तरीके से समझ में आ जाएगी। वैसे तो मैं इतना धीरे धीरे और इतनी आसान भाषा में बताने की कोशिश कर रहा हूं कि शायद एक बच्चे को भी समझ में आना चाहिए। आप अपने कमेंट्स के थ्रू जरूर बताते रहिए वीडियोस आपको कैसी लग रही है दोस्तों। So thank you for watching. 3 से 4 वीडियोस मैं ऑलरेडी डेली बेसिस पर अपलोड कर रहा हूं और तेज वीडियोस लाने की कोशिश मैं करता रहूंगा। Have a great day friends, good bye.